Hello friends, welcome back to my channel. आप सबका मेरे चैनल में बहुत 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 ज़्यादा स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए कढ़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। जो गांव स्टाइल में कढ़ी बनती है उसकी रेसिपी है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। चावल के साथ, रोटी के साथ, आप जिस चीज़ भी साथ खाएंगे ये आपको बहुत ही यमी और बहुत ही अनोखी रेसिपी है। तो इसके लिए आइए चलते हैं। यहाँ मैंने एक कप बेसन लिया है। बेसन में मैंने थोड़ा सा नमक डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, क्योंकि अभी भी हमको बाद में नमक ऐड करना है, तो इसलिए आप नमक सोच के ऐड करिएगा। और हाँ, अगर आप, मैं यहाँ सिंपल वाली कढ़ी बना रही हूँ, अगर आपको मतलब कोई मसाले वाली कढ़ी की रेसिपी चाहिए तो आप मुझको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा सा नमक डाल के हल्का हल्का पानी डाल के इसका एक स्मूथ बैटर बना लेंगे। ना ज़्यादा गीला और ना ज़्यादा सूखा हो, मीडियम वाला बैटर हो। जितने लिए हैं, जितने इसके लिए हम पकौड़ी वाला बैटर बनाते हैं बस उसमें बना लेंगे। मेरे घर की हींग ख़त्म हो गई थी, आप इसमें हींग भी डाल सकते हैं, मतलब मार्केट से मंगाने के लिए भूल गई थी। और इसको अच्छे से दो से तीन मिनट तक हम इसको एक ही डायरेक्शन में फेंट लेंगे, इसको चला लेंगे ताकि जो हमारी पकौड़ी बने तो बहुत सॉफ्ट बने। और आपको इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। आप एक बार इस तरह ज़रूर बनाइएगा। तो आप इसको जब से दो से तीन मिनट तक इसको फेंट लेंगे तो ये जो हमारा बेसन है ये थोड़ा सा कलर चेंज कर देगा। और इसको ढक के हम दस से पंद्रह मिनट तक के लिए छोड़ देंगे। इधर चलते हैं दूसरी तरफ। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करना मत भूलिए। इसके बाद यहाँ मैंने दो कप दही लिया है। ये मेरा फ्रेश दही है। आप अगर दही बहुत आपका खट्टा है या तो बहुत मतलब कम खट्टा है, आप उसी हिसाब से दही लीजिए। यहाँ मैंने दो कप दही और दो कप ही पानी लिया है। आगे अगर हमको पानी की आवश्यकता होगी तो हम इसमें और पानी डालेंगे। इसके बाद इसको डालने के बाद हम अच्छे से इसको फोर्क की मदद से किसी भी आप चीज़ से आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अगर आपके पास ये सारी चीज़ें नहीं हैं तो आप जो आप मट्ठा खाने वाली मथानी होती हो तो आप उससे एक बार इसको मिक्स कर लीजिएगा, ताकि जो हमारा दही देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर में आ गया है। तो बस हमको इस तरह चाहिए। फिर इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा हम दही अलग निकाल लेंगे। तो इसमें यहाँ हमने मसाले ऐड किए हैं, क्योंकि अब मसाले हम दही मिक्स करके डालने से क्या होता है, आपकी कढ़ी फटेगी भी नहीं और मसाले कच्चे कच्चे भी नहीं होंगे, आपके मसाले अच्छे से भुन जाएंगे। तो यहाँ मैंने डाला है आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच मतलब एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने पहले पकौड़ी में नमक ऐड किया है। इसके बाद यहाँ मैंने डाला है ये आधी चम्मच रेड काश्मीरी लाल मिर्च, आप चाहे तो नॉर्मल मिर्च का भी प्रयोग कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ मैंने आधी चम्मच ही किचन किंग मसाला डाला है। आप ये किचन किंग मसाला ऑप्शनल है, पर आप एक बार ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छी मतलब ये मतलब एक डिफरेंट सा टेस्ट आएगा।
जो आपको अच्छा लगेगा तो एक बार ज़रूर डालिएगा। इसके बाद जो हमारा बैटर बचा था, मट्ठा बचा था, मतलब दही ऐड करने के बाद और पानी ऐड करने के बाद जो हमारा बचा था, उसमें यहाँ मैंने दो कप दो चम्मच बेसन डाला है। तो बेसन आप इसी तरह मिक्स करने से आपके क्या है कि आपकी कढ़ी में फटेगी भी नहीं और कोई भी तरह के लम्स नहीं होंगे। और अगर आपको लगे कि बे मतलब आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं, आप जितने फैमिली मेम्बर के हिसाब से उसी हिसाब से इसकी क्वांटिटी आप कम ज़्यादा भी, सारी चीज़ों की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल गरम होने के लिए रख दिया था। अब इसमें हम छोटे-छोटे इसकी पकौड़ियाँ तोड़ लेंगे। साइज आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जितनी बड़ी आपको रखनी हो। एक दो बार फेंट लेंगे और इसमें फ्रेंड्स आपको डालने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, ना इसको गुनगुने पानी से फेंटने की ज़रूरत है। आप अगर इसी तरह बनाएंगे तो देखिएगा आपकी जो ये पकौड़ी वाली कढ़ी की जो पकौड़ी होती है ये बिल्कुल सॉफ्ट होंगी। आपको इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और हाँ फ्रेंड्स, एक बार आपसे फिर से रिक्वेस्ट कर रही हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। कमेंट करना मत भूलिएगा। और यहाँ हमारी ये देखिए जैसे ही पकौड़ियाँ थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो जाती है, अच्छे से पक जाए, वैसे हम इनको निकाल लेंगे ताकि ये ओवर कुक ना हो। तो ये मैंने निकाल लिया है। इसी तरह हम अपने दूसरा जो हमारे और भी पकौड़ियाँ हैं उनको निकाल लेंगे और इसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला है, तो सारी पकौड़े को निकाल लेंगे। फिर इस पर इसके बाद जो हमारा एक्स्ट्रा ऑयल है उसको निकालने के बाद यहाँ मैंने मसाले डाले हैं। यहाँ मैंने डाला है आधी चम्मच मेथी दाना, आधी चम्मच राई और जीरा मैंने आधी से भी कम चम्मच डाले हैं। दो हरी मिर्च डाली है, चार से पाँच करी पत्ते के डाले हैं। इनको अच्छे से भून लेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से तेल में अपना फ्लेवर छोड़ दें और पक जाए। इसके बाद जो हमने मसाले घोल के रखे थे मट्ठे में, उसको हम दही में उसको भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो याद रखें जब तक हम इसको मसाले को अच्छे से भून नहीं लेंगे, दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। इसमें मतलब उबाल आने लगे, ये पकना शुरू हो जाए तभी हम इसको बंद करना है पकाना, नहीं तो हमारा जो मट्ठा होता है ना तो वो जब आप ऐसे ही डाल देंगे तो फटने का डर रहता है। तो आप इसको अच्छे से मिक्स ज़रूर कर लीजिएगा, एक दो बार इसको उबाल आने दीजिएगा। इसके बाद जो हमारा मट्ठा था, जो हमने दही और पानी का रेडी किया था, उसको भी हम इसी में डाल देंगे और धीरे-धीरे आप हम इसको मतलब मिक्स करते रहेंगे। फिर इसके बाद मुझको पानी कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, मतलब लमसम आधे गिलास के अकॉर्डिंग होगा उतना पानी डाला है। इसके बाद जो हम जिससे हम दाल और सब्जी कटोरियों में डालते हैं ना, उसको उससे उसकी सहायता से, चमचे की सहायता से हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और हाँ, जब तक इसमें कढ़ी में बॉयल ना आने लगे तब तक आप इसको चलाना मत बंद करिएगा, वरना जो हमारी कढ़ी है वो फट जाएगी। चाहे जितनी देर हो आप इसको चलाते ही रहिएगा। इसके बाद आठ से नौ मिनट तक हम इसको ढक के लो टू मीडियम फ्लेम में अच्छे से इसको कुक कर लेंगे, पक लेंगे। तो ये देख पका लेंगे। ये देखिए आठ से दस मिनट बाद इसकी मतलब इसको देखिए ये थोड़ा सा थिक हो गई है, गट्ठी हो गई है। बस इस स्टेज में हम क्या करेंगे कि जो हमारी पकौड़ियाँ हैं इनको थोड़ा सा हम दबा दबा कर इसमें सारी पकौड़ियाँ हम ऐड करेंगे। तो ये बहुत ही मतलब ख़ास टिप्स है, इसको आप ज़रूर फॉलो करिएगा। जब भी आप कोई चीज़ इस तरह डालिए, किसी भी सब्जी में पकौड़ियाँ डालिए, कुछ भी डालिए, तो आप उसको थोड़ा सा हल्का सा दबा के डालिएगा। तो इससे देखिएगा आपकी जो मतलब जो भी पकौड़ियाँ हैं वो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी। तो एक बार इसको ज़रूर डालिएगा, इस तरह दबा के कुछ भी डालिए तो आप एक बार इनको दबा के डालिएगा। इसके बाद ये देखिए हमारी कढ़ी कितनी टेस्टी और कितनी यमी दिख रही है और बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी हुई है। अब इसको भी हम खुले में मतलब ढकेंगे नहीं, इसको हम चार से पाँच मिनट तक ऐसे ही खुले में कुक करेंगे। और ये देखिए जो हमारी कढ़ी है वो बन के रेडी हो गई है बिल्कुल परफेक्ट में। आप अगर इसी मेजरमेंट के हिसाब से इसी तरह कढ़ी बनाएंगे, पकौड़ी वाली कढ़ी, तो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। इसको आप गरम-गरम चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ, जिसको जिसमें आपको अच्छा लगता हो आप उसके साथ इसको आराम से एंजॉय कर सकते हैं। इसके बाद इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल देंगे जिसको इसका और भी फ्लेवर बढ़ जाएगा। और बस इसको एक बाउल में या तो किसी भी चीज़ में आप इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए और सर्व करिए। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करना मत भूलिए। इसके बाद इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद यहाँ ये तड़के ऑप्शनल है, आप चाहे तो मारिए लगा सकते हैं या तो नहीं। यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, चार से पाँच मतलब लहसुन के से बारीक चॉप्ड कर लिया है और थोड़ा सा मैंने तड़का मार दिया है। ये इससे बहुत ही टेस्टी और बहुत डिलीशियस, मतलब एक बार ज़रूर रेसिपी को ऊपर से गार्निश कर देंगे, धनिया की पत्ती से, फ्रेश धनिया की पत्ती से गार्निश कर देंगे। और हाँ, अगर आपको तड़के में लगे कि लाल मिर्च का भी प्रयोग करना है तो आप एक लाल मिर्च उसमें डाल सकते हैं। और ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ बिल्कुल स्पंजी जो हमारी पकौड़ियाँ हैं उनको हमको रखने भी की भी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल स्पंजी बनी है। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, take care.